मेरे चस्ट में 33 जगा पे 33 जगा पे टिशू फट गए थे और एक डॉक्टर गांदी हुआ करते थे उन्होंने मुझसे कहा गोविंदा तुम बहुत दिनों हॉस्पिटलाइज रहोगे और ऐसे में मैं क्योंके मम्मी निकल चुकी थी तो मैं क्या करूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा था और ये मुझे प्रमान मिला कि 48 अवर्स मैं जाप करता रहा हूँ वो सब क्लीन हो गया और डॉक्टर मुझे पूछने लगा क्या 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 मुझे गुरू मंत्र दो मैं का सच्चे दिल से सिर्फ नाम लिया मैंने और मुझे ये क्रिपा हुई कष्ट पंजान हमान जी पे क्रिपा ये सदा ही वराई है कभी तकलीफ नहीं आई और तकलीफ में कभी तकलीफ महसूस भी नहीं हुई तो मैं ये सत्य कह रहा हूँ गुरू जी जिस वक्त मेरी मम्मी का आधर्णिय निम्ला देवी जी का निधन हो गया रोने के वज़े से मेरे चस्ट में 33 जगा पे 33 जगा पे टिशू फट गय थे और एक डॉक्टर गांधी हुआ करते थे उन्होंने मुझसे कहा गोविंदा तुम बहुत दिनों हॉस्पिटलाइज रहोगे और ऐसे में मैं क्योंके मम्मी निकल चुकी थी तो मैं क्या करूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा था और ये मुझे प्रमान मिला कि 48 अवर्स मैं जाप करता रहा स्वामी नाराण जी का और वो सब क्लीन हो गया और डॉक्टर मुझे पूछने रहा क्या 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 मुझे गुरु मंत्र दो मैं कहा सच्चे दिल से सिर्फ नाम लिया मैंने और मुझे ये कृपा हुई उसी वज़ा से आज इस जगह जिस वक्त मुझे कहा गया कि मैं आऊ तो मैं आया क्यूंके मुझे तो कष्टर मंजा नामन जी पी कृपा और स्वामी नाराण जी की कृपा ये सदा ही वर रही है